नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका smartstocktraders मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज बात करने वाले हैं, दो एनालिसिस करने वाले हैं, बहुत ही बेहतरीन तरीके से करेंगे ईटीएफ का। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। एक है Silverbees का एनालिसिस, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि बहुत सारे लोग चर्चा कर रहे हैं कि Silverbees बढ़ने वाला है तो कितना बढ़ेगा और या कितना टूटेगा। ठीक है, लोग बोल रहे हैं कि बढ़ेगा, लेकिन बढ़ तो रहा नहीं है, बहुत दिनों से एक लेवल पे कंसोलिडेट कर रहा है। तो ये हम लोग एनालिसिस कंप्लीट करने वाले हैं। दूसरा एनालिसिस हम लोग करेंगे कि Hangsangbees चाइना का जो ईटीएफ है जिसके बारे में मैंने चर्चा किया था उसके बारे में करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। स्टार्ट करने से पहले जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ, यहाँ पे एक नंबर फ्लैश आउट करेगा Etf trading course का। जो लोग नए जुड़े हैं वो इसको कर सकते हैं। व्हाट्सएप पे हाय हेलो लिख करके इंक्वायरी कर लीजिए। इससे आपका रेगुलर इनकम का सोर्स एक जनरेट होगा और लॉसेस आपके कम होंगे। चलिए दोस्तों, वीडियो को बिना समय गवाए हुए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले एक बार एफ I D I का डाटा देख लेते हैं। आज दिन है 8 फरवरी, ठीक है, 8 फरवरी का दिन है और आज थर्सडे का दिन है। आज क्लोजिंग था तो निफ्टी ने जो है 0.97% नीचे बंद हुआ है। 21,717 पे निफ्टी ने क्लोजिंग दी है और सेंसेक्स ने 71,428 पे क्लोजिंग दी है। बैंक निफ्टी की अगर बात करते हैं तो बैंक निफ्टी भी जो है रेड में बंद हुआ है, minus one point six three percent bank Nifty टूटा है। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक बार एफ I D I का डाटा चेक कर लेते हैं, क्या कंडीशन है एफ I D I का। उसके बाद हम लोग एनालिसिस अपना करेंगे Silverbees का और Hangsangbees का। तो वीडियो में बने रहिएगा और ध्यान से देखिएगा कि कैसे एनालिसिस किया जाता है और उससे कैसे आप फ़ायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों आज तारीख है 8 फरवरी। आज जो है बहुत ही ज़बरदस्त बिकवाली की है एफ आईज़ ने, ठीक है, माइनस फाइव थाउजेंड करोड़ की बिकवाली की है एफ आईज़ ने, माइनस फाइव थाउजेंड करोड़ की बिकवाली की है आज एफ आईज़ ने। लेकिन इसके विपरीत माइनस फाइव थाउजेंड करोड़ के विपरीत एफ आईज़ के विपरीत डी आईज़ को अगर आप देखोगे तो डी आईज़ ने 5,512 करोड़ की खरीद की है। ठीक है, 5,500 करोड़ की डी आईज़ ने खरीदारी की है। इस महीने में अभी तक अगर बात करते हैं तो minus seven eight two two crore rupees जो है मार्केट से आउट हुआ है, एफ आईज़ ने सेल किया है और डी आईज़ ने 9,083 करोड़ का खरीद किया है। मतलब 2000 करोड़ के आसपास अभी तक मार्केट में पैसा इस महीने भी लग चुका है, फरवरी के महीने में। नेट सेट अगर बात करें तो मार्केट अभी बुल मोड में चल रहा है और बुल रनिंग अभी चालू है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं एक बार अपना एनालिसिस का पार्ट, ध्यान से देखिएगा। ये सबके लिए डिफरेंट रहता है, हर कोई अपना एक अलग एनालिसिस करता है। हो सकता है कि आपको सूट करे, हो सकता है कि नहीं सूट करे, लेकिन ध्यान से सीखने वाली बात यह है कि इससे आप आउटपुट क्या लेकर के जा सकते हैं, वो सीखने वाली बात है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं खोलता हूँ Silverbees का चार्ट, ठीक है। Silverbees का मैंने ये आपके सामने चार्ट खोल दिया फ्रेंड्स। अब इसमें मैं दो इंडिकेटर लगाऊंगा एनालिसिस करने के लिए, आप खुद से भी कर सकते हैं, एक बार देख लेते हैं। आरएसआई का इंडिकेटर मैंने लगा दिया, ठीक है। Silverbees में आरएसआई का इंडिकेटर मैंने लगा दिया और मैं दूसरा इंडिकेटर लगाऊंगा सुपर ट्रेंड का, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है। इसको आप एक बार अगर सीख गए तो समझ लीजिए पैसा छापने की मशीन है ये ETF में। सुपर ट्रेंड इंडिकेटर मैंने लगा दिया। अब इसकी थोड़ी सी मैं सेटिंग चेंज करूंगा क्योंकि अभी ये अवेलेबल है तीन के सेटिंग पे, तो सिग्नल कम दे रहा है, तो मैं इसको 2.5 के सेटिंग पे कर दूंगा। इसमें सिग्नल्स बराबर मिलेंगे, ठीक है। 2.5 के सेटिंग्स पे मैंने इसको कर दिया है, मैं फिर चेक कर ले रहा हूँ। उसके बाद मैं इस पैरामीटर को सेव कर दूंगा, सबके लिए इम्प्लीमेंट हो जाएगा। सेव प्रेफरेंस में कर दिया। ऊपर मैंने देखिए यहाँ पे टाइम जो लगाया हुआ है वन डे का लगाया हुआ है, ठीक है, वन डे का टाइम फ्रेम है। और वन डे के टाइम फ्रेम पे ये चार्ट पैटर्न जो है बन के आपके सामने एनालिसिस के लिए तैयार है। एक बार आप इसको ध्यान से देखते हैं कि क्या निकल के रिजल्ट दे रहा है। थोड़ा मैं आरएसआई को बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको क्लियरली विजिबल हो जाए, ठीक है, इतने में आपको क्लियरली विजिबल हो जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आप चेक करोगे तो 38 के आरएसआई पे Silverbees अवेलेबल है। 38 का आरएसआई कल ये 40 पे था, उससे पहले 42 पे था, उससे पहले 45, 47 पे था। 47, 45 से ही लोगों ने हल्ला मचाना चालू कर दिया कि Silverbees को खरीद लो, भागने वाला है, भागने वाला है, भागने वाला है। लेकिन किस बुनियाद पे बोल रहे हैं एक बार चेक कर लेते हैं। Silverbees को अगर हम देखेंगे ध्यान से, यहाँ पे आप देखिए Silverbees को, ये लगातार कंसोलिडेट ही कर रहा है और पिछले एक साल से कुछ खास रिटर्न इसने बना करके नहीं दिया है। कंसोलिडेट कर रहा है। इसके बाद कई आर्टिकल्स वगैरह में निकला है कि सिल्वर एटी रुपीज़ तक जाने वाला है, बट यहाँ तो कोई भी अपने को इम्प्रूवमेंट दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। सुपर ट्रेंड के चार्ट पे जब आरएसआई लगा करके 2.5 के फैक्टर पे मैंने चेक किया इसको, ध्यान से देखिएगा, ये बड़ा कारगर तरीका है चेक करने का। तो यहाँ आप ध्यान से देखेंगे, अभी मैं इसको बड़ा कर रहा हूँ, ये देखिए इसने यहाँ पे सेल सिग्नल दिया है क्लियरली, ठीक है, ये है सेल सिग्नल। सुपर ट्रेंड में जब भी ये लाइन के ऊपर, ये जो लाइन दिख रही है, कभी ग्रीन दिखेगी कभी आपको रेड दिखेगी, रेड के नीचे हो तो खरीदारी नहीं करनी है, ठीक है। अभी ये रेड के नीचे है, आप यहाँ ध्यान से देखिए, रेड के नीचे है, अभी ये और भी ज़्यादा टूट सकता है। कितना टूटेगा ये तो कोई नहीं बता सकता है, लेकिन जो आसार दिखाई दे रहे हैं ये और नीचे अभी गिरेगा। तो पैसा एक बार में लगा के नहीं बैठना है, पैसे को रेडी रखना है। सिग्नल मिलेगा, सिग्नल मिलेगा ग्रीन का यहाँ पे, जैसे ये मिला और ग्रीन लाइन के ऊपर इसने पैटर्न बनाने चालू कर दिए। इतने पोर्शन को आप ध्यान से देखिए, इतने पोर्शन को ग्रीन लाइन का, ग्रीन लाइन मिला, ग्रीन लाइन के ऊपर बाई का सिग्नल आया और यहाँ से पैटर्न बनाने चालू कर दिया, ठीक है। इस तरीके से आपको मिलेगा सिग्नल, तो आप इसमें एंट्री ले सकते हैं। लमसम भी अगर करना है तो पैसों को कम से कम चार पार्ट में तोड़ के रखिए। ट्रिक मैं आपको बताता हूं कि कैसे करना है। ट्रिक ये है दोस्तों, यहाँ हम देखते हैं अच्छे से समझने के लिए, थोड़ा मैं बड़ा कर देता हूँ। मान लीजिए, मान लीजिए कि आपने यहाँ पे बाई किया, ठीक है, आपने यहाँ पे बाई किया, मार्केट थोड़ा सा भागा और मार्केट रिवर्स हो गया, सेल सिग्नल दे दिया, मार्केट रिवर्स हो गया। अगर आपने सारा पैसा एक बार में डाल दिया होता तो क्या होता? देखिए कई दिन लग गए, हमको लग रहा है कि साल से ऊपर लग गया मार्केट इस लेवल पे, फिर दोबारा नहीं आया, आपका पैसा फंस जाएगा। जब आपका पैसा फंस जाएगा तो आपको ट्रेडिंग में मज़ा ही नहीं आएगा। साल दो साल डेली लैपटॉप खोलोगे बंद करोगे, मोबाइल खोलोगे बंद करोगे, लेकिन कोई आउटपुट नहीं आएगा। आउटपुट नहीं आने के कंडीशन में आप हताश हो जाओगे, ट्रेडिंग छोड़ दोगे, लॉस बुक करोगे, दो चार गालियाँ दोगे, sharemarket को बाहर आ जाओगे, ठीक है। उससे बचने के लिए, उससे बचने के लिए आप पैसों को दस पार्ट में तोड़ लीजिए। पाँच लाख रुपया मान लीजिए आपके पास है ईटीएफ ट्रेडिंग के लिए, तो पचास पचास हज़ार का बना लीजिए दस पैकेट, ठीक है। मैं जस्ट एक सजेशन दे रहा हूँ, आप अपने हिसाब से काम कीजिए, अपनी सूझबूझ के हिसाब से। फिफ्टी के के मैंने दस पैकेट मान लीजिए बना लिया। अगर मैंने यहाँ लिया और इसने रिवर्सल का सिग्नल दे दिया, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं इसको दोबारा एवरेज कब करूँगा, इसको टूटने दूंगा। ध्यान से देखिए, इस लाइन को ध्यान से देखिए, एकदम ये बारीक जो मैं ब्लू लाइन चला रहा हूँ, रेड लाइन के नीचे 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 चल रही है। यहाँ आकर मैं इसको दोबारा ग्रीन सिग्नल मिला, यहाँ आके एवरेज करूँगा, दूसरी बार फिर फिफ्टी के डालूंगा, दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट मैं यहाँ फिर डालूंगा, ठीक है, चौथा पार्ट मैं यहाँ डालूंगा। अब मेरी बाइंग यहाँ पे कम हो गई, ये एवरेज आ जाएगा बाइंग का, ठीक है। मैं यहाँ पे दोबारा एक बार डिलीट कर देता हूँ। ये तीन मैंने बाई किया, एक बार बाई किया, दो बार बाई किया, तीन बार बाई किया, ठीक है। एवरेज मेरा यहाँ कहीं आएगा, देखिए मैं यहाँ पे आउट हो गया। आपको मैं आपको मैं दिखा देता हूँ इसको थोड़ा सा इस तरफ शिफ्ट करके, ये देखिए फिर से डिलीट करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ मैंने बोला आपको कि यहाँ मैंने बाइंग किया, फर्स्ट पैकेट डाला, सेकंड पैकेट डाला, थर्ड पैकेट यहाँ डाला, यहाँ पे एवरेज आएगा, ये देखिए अच्छा खासा प्रॉफिट लेके बाहर, ठीक है। कभी लॉस होने का संभावना है ही नहीं। बाकी आपके पास सेवन पार्ट्स और पड़े हैं, बाकी सब ईटीएफ चेक करते रहिए, जहाँ जहाँ मौका मिलेगा आप उसको पुट करते जाइए, बहुत ही सिंपल है। तो ईटीएफ में Silverbees में मैं ये कहना चाहूँगा आपसे कि अभी Silverbees जो है अभी पैसा लगाने से थोड़ा सा आपको बचना चाहिए, ठीक है। इंडिकेशन मिलेगा, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ईटीएफ है, एक दिन में पूरा नहीं भागेगा, यहाँ है, हो सकता है कल रिवर्सल ले ले, कोई दिक्कत नहीं है, बट इंडिकेशन मिलेगा उसके बाद आप पहला लॉट डालिए तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। थर्टी एट के RSI पे अवेलेबल है, ठीक है। और अभी इसने टूट रहा है, अभी टूट रहा है काफ़ी दिनों से, अभी और नीचे जाने की संभावना है इसकी। आज जैसे सिग्नल मिलेगा बाई सिग्नल सुपर ट्रेंड पे 2.5 के फैक्टर पे, तो वहाँ से आप जो है इसको ऊपर की तरफ बाई कर सकते हैं पहले लॉट से। आप एक बार देख लेते हैं दोस्तों हैंगसेंग बीज क्या कह रहा है, ठीक है। हैंगसेंग बीज मैं निकाल देता हूँ। चाइना का ईटीएफ है, काफ़ी दिनों से गिरा हुआ है, मैंने तो चार पांच बार इसमें प्रॉफिट भी बुक कर लिया है आठ आठ हज़ार रुपये का। ये देखिए हैंगसेंग बीज, हैंगसेंग बीज ने यहाँ पे अगर आप देखोगे अगस्त के महीने में मेरे इस फैक्टर के हिसाब से इसने यहाँ पे सेल सिग्नल दिया था, वहाँ से ये गिरता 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 पड़ता यहाँ तक पहुँचा गया, मतलब दो सौ नब्बे रुपये से दो सौ पच्चीस रुपये पे आ चुका है अगस्त के महीने से अभी तक। अभी इसने जाके बाइंग सिग्नल दिया है, ठीक है। बाइंग सिग्नल जब इसने दिया है वहाँ से मार्केट दो ढाई परसेंट अभी मुश्किल से ऊपर बढ़ा है, बट बाइंग सिग्नल दिया है ग्रीन लाइन के ऊपर है। अभी मैं क्लियर कर दूं आपको, ये सब हटा करके, ये देखिए छोटी सी यहाँ पे ग्रीन लाइन आपको दिख रही होगी, बाइंग सिग्नल ग्रीन लाइन के ऊपर है, यहाँ बाइंग बनती है इसकी, ठीक है। लेकिन तरीका वही है, आप बाइंग करोगे कल ये रिवर्स ना कर दे, तो पैसों को दस पार्ट में तोड़ लो, एक पार्ट यहाँ डाल दो, ठीक है, और बाकी आप सर्च करते रहिए इसी हिसाब से। बोलेगा तो मैं रेगुलर वीडियोस डालता रहूँगा। तो हैंगसेंग बीज में जो है यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी निकल के आ रही है, पहले लॉट से आप बाई कर सकते हो। अब मेरी प्रोफाइल की बात करोगे तो मैंने ऑलरेडी बाई किया हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं अभी तक का कुछ आपको दिखा देता हूँ, मेरी होल्डिंग्स में है ये देखिए हैंगसेन बीज है। मैं सिर्फ अपना बता रहा हूँ, इससे मैं कि, किसी प्रकार का कोई ये नहीं है कि आप भी ख़रीद लो इससे। एक लाख रुपए का बाइंग है यहाँ पे, कल ही बाइंग किया था मैंने, एक सौ अड़तीस रुपये का अभी इंक्रीज हुआ है, ठीक है। ये Silverbees है, Silverbees भी मैंने बाइंग किए करके अभी होल्ड रखा हुआ है, मेरे पास और पैसे हैं उसको एवरेज आउट करने के लिए, इसीलिए 40 बिलो आरएसआई पे मैंने इसको 38 पे कल बाई किया था, ठीक है। तो ये है मेरे पास अभी। तो फ़िलहाल यही है, हैंगसेन बीज और Silverbees था, तो मैंने उसका एनालिसिस कर दिया आपके सामने में। और एच डी एफ सी बैंक है मेरे पास एक, तो ये शेयर भी मैं बीच बीच में लेता रहता हूँ कभी-कभी। बहुत अच्छे आर एस आई पे अवेलेबल था, तो थोड़ा सा नीचे वहाँ से दो परसेंट गिर गया है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको होल्ड करके लंबा चलना है मेरे को, ठीक है। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। एक अच्छा इंडिकेटर मैंने आपको बताया, एनालिसिस करने का तरीका मैंने आपको बताया। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो थम्स अप ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और इस तरीके के वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। तो मिलते हैं दो, दोस्तों अगले किसी ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye bye and take care friends.